नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाला हूं कि एक अनुवाद करते टाइम आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना और एक अनुवाद कैसे सही हो सकता है। सही होने से मेरा मतलब है कि आप ढंग से अनुवाद कैसे कर सकते हैं और जो गलतियां होती हैं उनको आप कैसे कम कर सकते हैं, तो इस बारे में मैं बात करने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखें। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो यह है कि आप जब कोई भी डिक्टेशन लिखते हैं और उसका अनुवाद करते हैं तो उसमें एक बात, जब डिक्टेशन लिखना शुरू करो या फिर अभी भी जो आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उसमें एक काम कीजिए, जो आपका नोटपैड होता है ना, उसमें आप क्या करो कि बीच में लाइन खींचा करो। जो पेज होता है अपना, उसके पेज के बीच में एक लाइन खींचा करो ताकि पेज अपने दो भागों में विभाजित हो सके। तो उससे क्या होगा कि थोड़ा सा समय की उसमें बचत होती है। आप खुद जब ट्राई करेंगे, एक तो पूरा पेज में लिखो और एक हाफ पेज में आप जब लिखेंगे तो आपको खुद को पता चलेगा कि हाँ कुछ तो फ़र्क पड़ा है। तो ये चीज़ ज़रूर करो, आप एक लाइन ज़रूर खींचो और फिर डिक्टेशन लिखो, ठीक है। यदि लाइन खींचना समझ में नहीं आया तो एक अपना जो पेज होता है उसके बीच में लाइन खींचो, तो दो भागों में बट गया तो इसमें लिखो पहले, फिर दूसरे में, ऐसे लिखना है, ठीक है, समझ गए। ये काम आपको ज़रूर करना है। उसके बाद में आपको जब आप डिक्टेशन लिखते हो तो डिक्टेशन लिखते समय जो बच्चे गलती करते हैं वो सबसे बड़ी गलती क्या है कि डिक्टेशन के साथ साथ में शब्दों को दोहराते रहते हैं, कि अपने मन में बोलते रहते हैं ना कि हाँ ये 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 बोलते रहते हैं, शब्दों को साथ साथ दोहराना, वो नहीं, बिल्कुल भी नहीं करना है। हाँ मानता हूँ थोड़ा बहुत होता है तो वो चलता है, लेकिन ऐसा नहीं कि आप उसको हैबिट बना रखी है आपने कि हाँ मुझे तो ये रिपीट ही करना है साथ साथ में, इससे मुझे वो बिल्कुल भी नहीं करना, हैबिट नहीं बनानी, उसको रिपीट बिल्कुल भी नहीं करना आपको, ठीक है। हाँ जो एक दो शब्द आते रहते हैं दिमाग में चलते रहते हैं वो जेन्युइन बात है, वो आप उसमें कुछ नहीं कर सकते, वो होना ही है, वो तो हो गई। लेकिन ऐसा हैबिट नहीं बनाना, आप चाह कर उसको दोहरा रहे हैं, ये बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है और डिक्टेशन लिख लेना है आपको आराम से। और जैसे आप डिक्टेशन लिखते हो, ये चाहे प्रैक्टिस हो चाहे आप एग्जाम में बैठो, दोनों के लिए है, तो दोनों से के लिए ढंग से सुन लो। मेन डिक्टेशन हो जब आप एग्जाम दोगे उसके लिए भी है, और आप प्रैक्टिस करो तो प्रैक्टिस भी उसी तरीके से करनी है जैसे मैं अभी बता रहा हूँ। अनुवाद कैसे करना है वो बता रहा हूँ मैं। तो अनुवाद के लिए डिक्टेशन आप जब लिखते हो तो डिक्टेशन लिख लिया आपने, डिक्टेशन लिखो, और डिक्टेशन लिखते समय आपको शब्दों को दोहराना नहीं है बिल्कुल भी। डिक्टेशन आपने लिखी, लाइन के बीच में, वो पेज के बीच में लाइन खींच लिया आपने, डिक्टेशन लिखी, डिक्टेशन लिखने के तुरंत बाद आपको पढ़ना स्टार्ट कर देना। ऐसा नहीं डिक्टेशन लिख दी और उसको देख रहे हो, पेज गिन रहे हो कितने पेज में लिखी मैंने, शब्द छोटे हो गए बट ये बिल्कुल भी नहीं करना। जो लिख ली वो लिख गई, ठीक है। डिक्टेशन लिख ली आपने, लिखते ही आपको रीडिंग स्टार्ट कर देनी है, उसकी पढ़ना स्टार्ट कर देना। पढ़ना स्टार्ट जब करोगे तो जब आप पहला पैरा पढ़ोगे, जब पढ़ना शुरू करोगे तो उसमें क्या करना है कि आपको पेंसिल लेना पेंसिल लेना है, और पेंसिल से क्या करना है कि जो भी आपको कठिन शब्द लगे कठिन शब्द से मेरा मतलब है कि आपको लगे कि आ, आ, कि मैं जब पढ़ूंगा और जब मैं ट्रांसलेट करूंगा तो बाद में इसमें क्या होगा कि कुछ शब्द ऐसे आते हैं तो ऐसे आते हैं कि जो अपने समझ में नहीं आते, अपने लोग को लगता है कि बाद में जब मैं पढ़ूंगा तो ये शायद ये शब्द मैं पढ़ नहीं पाऊंगा जल्दी से, ये शब्द ये समझ में नहीं आ पाएगा मुझे जल्दी से, तो उस पर क्या करो, हिंदी लिख दो छोटे छोटे शब्दों में। समझ गए ना? मैं कह रहा हूँ कि जो कठिन शब्द आए, जैसे पढ़ रहे हो, जो हार्ड वर्ड है, आपको लगे कि जब मैं इसको बाद में स्पीड में ट्रांसलेट करूँगा इसको तो मुझे जल्दी से समझ में नहीं आएगा, तो उस पर क्या करना है, हिंदी लिख देना। सब पे हिंदी नहीं लिखना, कुछ कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो अपने को समझ में नहीं आते हैं, जल्दी में जब आप ट्रांसलेट करते हैं वहाँ पे अटक जाते हैं, फिर सोचने लग जाते हैं, तो ऐसे शब्द पे आपको हिंदी लिख देनी है पेंसिल से, ताकि आप उसको बाद में मिटा सको, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके आपको वो रीडिंग करना है, ठीक है। आपने हिंदी लिख के रीडिंग कर ली। रीडिंग करने के बाद में आपको क्या करना है कि तुरंत आपको टाइपिंग स्टार्ट कर देनी है। नोटबुक में कभी भी आपको अनुवाद नहीं करना है। बाई चांस आप एक दो करना चाहो, कभी दस दिन में एक, एक हो गया, आपके पास कंप्यूटर की सुविधा नहीं है या फिर कुछ और नहीं है, तब कर लो। लेकिन यदि सब कुछ होते हुए, सब कुछ से मतलब मेरा कंप्यूटर होते हुए आप यदि नोटबुक में करते हैं तो वो आपकी मूर्खता है, वो आपको बिल्कुल भी नहीं करना, आपको डायरेक्ट कंप्यूटर पे अनुवाद करना है, ठीक है। जब अनुवाद करना स्टार्ट करोगे तो दो या चार समूह शब्दों का समूह लेना है आपको। ऐसे नहीं कि एक एक शब्द को आप पढ़ के उसमें ट्रांसलेट कर रहे हो, ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना है। दो या चार शब्दों का आपको समूह लेना है, उसको टाइप करना है एक साथ। जैसे कि हाँ महोदय मैं आपसे कहना चाहता हूँ, तो ये पूरा एक साथ पढ़ लिया, फिर उसको टाइप कर रहे हो। यदि आपकी टाइपिंग अच्छी है, आप डायरेक्ट मैटर को देख के बिल्कुल मैटर की तरफ नहीं देखते हो, डायरेक्ट वो क्या बोलते हैं स्क्रीन की तरफ नहीं देखते हो और फटाफट फटाफट करते हो, तो वो तो बहुत अच्छा है। यदि आपको स्क्रीन की तरफ देखने की आदत है तो आपको क्या करना है कि वो ट्रांसलेट करते समय आपको दो या चार शब्दों का समूह लेना है और उसको ऐसे करते हुए ट्रांसलेट करना है। ट्रांसलेट जब आप टाइपिंग करते टाइम एक चीज़ ध्यान रखनी है, जैसे कि आपने दो लाइन टाइप कर दी और दो लाइन टाइप करने के बाद में आगे वाला शब्द तीसरी लाइन में कोई शब्द आ गया जो आपको लग रहा है कि इसको मैं बाद में ठीक कर लूँगा, आपको थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो रहा है उसमें, तो दोस्तों ऐसे छोटी छोटी गलतियों को बाद के लिए कभी भी नहीं छोड़ना है कि मैं ये बाद में कर लूँगा, कोमा बाद में लगा दूंगा, फुल स्टॉप बाद में लगा दूंगा, या फिर कोई मात्रा बड़ी लग गई। जैसे को है, को में काई लिखा आपने, ओ की मात्रा नहीं लगे, आपने सोचा कि बाद में लगा दूंगा, पहले टाइप कर लेता हूँ पूरा, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। जो भी छोटी छोटी गलती, क्योंकि इसमें बताऊँ क्यों नहीं करना, आप करोगे तो बाद में मानो कि साठ मिनट आपको मिलते हैं, आपका चालीस मिनट में आपका टाइप हुआ, अब उदाहरण के तौर पे बताऊँ, चालीस मिनट में आपका टाइप हुआ, आप उसको मैच करोगे या फिर वो छोटी छोटी गलतियों को सही करोगे, ये बताओ। तो इसलिए आपको छोटी छोटी जो भी गलती हो सबको साथ में करना है, साथ में लेके चलना है। हाँ, कुछ गलतियाँ हो जाती है वो बाद में मैच करेंगे तब आ जाती है, लेकिन ऐसे छोटी छोटी गलतियों को बाद के लिए कभी भी नहीं छोड़ना है, साथ साथ में लेके आपको आ, चलना है। ऐसे कर, करते हुए आपको अनुवाद कर लेना है। और अनुवाद करते टाइम ये चीज़ आपको ज़रूर ध्यान रखनी है कि छोटी छोटी गलतियों को आप कभी भी बाद के लिए नहीं छोड़ें।
अब पूरा आपका अनुवाद हो चुका है, आपने टाइप पूरा कर लिया है। टाइप करने के बाद में आपको क्या करना है, तुरंत बाद में आपको जो स्टेनो का मैटर है उससे आपको एक बार मैच करना है। अपना जो हिंदी का आपने जो टाइप किया है मैटर, उससे shorthand मैटर जो अपना है उससे मैच करना है एक एक लाइन को कि हाँ ये शब्द, ये शब्द, ये शब्द के वो आपको मैच कर लेना है पूरा तरीके से शॉर्ट हैंड में। शॉर्ट हैंड जो मैटर है अपना उसको हिंदी में मैच करना है। उसको मैच करने के बाद में आपको क्या करना है, हिंदी पढ़नी है। शॉर्ट हैंड मैटर से मैच कर लिया, अब शॉर्ट हैंड बुक को अपन को साइड में रख देना है। अब जो अपना हिंदी का मैटर है उसी को पढ़ना है और उसी में जो कुछ गलतियां जैसे कि कोमा रह गया, कहीं कोई फुल स्टॉप रह गया, कुछ कोई शब्द में मात्रा की दिक्कत है, कोई शब्द जैसे कि मिस टाइप हो गया या फिर एक्स्ट्रा में आ गया, ऐसे शब्दों को आपको हिंदी में जब पढ़ोगे तो ये छोटी छोटी गलतियाँ आपको निकल के आएंगी, तो उसको सही कर लेना है, ठीक है। दो बार आपको हिंदी में पढ़ना है, एक बार आपके शॉर्ट हैंड मैटर से मैच करना है, कहीं कहीं कोई लाइन तो नहीं छूट गई, ये जरूर ध्यान रखना है टाइप करते टाइम की जल्दी में अपन क्या करते हैं कि लाइन छोड़ देते हैं बीच में और डायरेक्ट तीसरी लाइन पे आ जाते हैं। ऐसे लाइन का जरूर ध्यान रखना, शब्द छूट जाए वो चलता है, लेकिन अभी यदि आपकी लाइन छूट गई तो दोस्तों बहुत भारी पड़ता है, वो दस बीस शब्द एक साथ चले जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है और आराम से मैच कर लेना है। सारा कुछ हो गया, अनुवाद हो गया अपना, अपन ने शॉर्ट हैंड मैटर से मैच कर लिया। उसके बाद में हिंदी की हिंदी आपने पढ़ लिया आराम से, दो बार पढ़ ली। ये सब कुछ करने के बाद में आपका हो गया। आप जो भी आप ऐप पे करो या फिर खुद से करो, ये चेक कर लो, हो गया। और जो भी गलतियां आई उस मैटर में बाद में उसको एनालाइज करना है, सारा कुछ कर देना है, बाद में उसको एनालाइज करना है। जहाँ से भी आपने मैटर लिखा है उसकी पीडीएफ से मैच करना है आपको। ये प्रैक्टिस की बात भी कर रहा हूँ। और जब एग्जाम में बैठोगे तो एग्जाम में तो यहीं तक समाप्त हो जाता है कि शॉर्ट हैंड मैटर से मैच कर लिया, दो बार हिंदी का आपने मैच कर लिया, तो यहाँ से हो गया, बाद में आपको सबमिट कर देना है, वहाँ पे तो हो गया। लेकिन यहाँ प्रैक्टिस करते टाइम क्या करना आपको पीडीएफ से वापस से मैच करना। दो बार हिंदी पढ़ लिया आपने, एक बार शॉर्ट हैंड मैटर से टाइप कर लिया, अब दोबारा आपको क्या करना है कि पीडीएफ से मैच करना है कि बिल्कुल सही है क्या पीडीएफ का और ये मेरा जो मैंने टाइप किया है वो। अब ये भी हो गया पीडीएफ से मैच। इसके बाद में क्या करना है, जो भी मैटर में Outlines आई, जो भी हार्ड वर्ड्स आए, जो भी कठिन शब्द आए आपके, उन शब्द को बाद में आपको अलग से नोटबुक में लिखना है। जैसे कि आप कोई भी शब्द की प्रैक्टिस करते हैं ना दो तीन लाइन में कोई भी शॉर्ट हैंड आउटलाइन की, वैसे उसमें जो भी आपको लगे कि ये outline थोड़ी हार्ड है या इसकी प्रैक्टिस करनी चाहिए, वैसे शब्दों को सबको निकालना है, अलग से नोटबुक में उनको लिखना है और उनकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। और हिंदी के भी शब्द देखने हैं कि हिंदी का कोई शब्द आ गया उसको कैसे लिखना है, जैसे शुरू, शुरुआत, कौन सा रू छोटा आता है, बिना गुंडी वाला रू आता है, गुंडी के साथ रू आता है, ऐसे शब्दों को किसमें बड़ी मात्रा, छोटी मात्रा, इनमें काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है हिंदी वाले शब्दों में। और ये ज़्यादा नहीं है, लिमिटेड शब्द हैं। यदि आप डेली ऐसे प्रैक्टिस करते हो, दोस्तों को दिक्कत आती है हिंदी की छोटी बड़ी मात्रा में शब्द दूर हो जाती हैं यदि आप डेली प्रैक्टिस करते हो तो, ठीक।
ये आपको करना है। हिंदी में हिंदी के शब्द निकालने हैं, हिंदी में भी आपको प्रैक्टिस करनी है। जैसे कोई शब्द है वो आप शॉर्ट हैंड में दो तीन लाइन में प्रैक्टिस करते हैं ना, वैसे हिंदी में भी प्रैक्टिस करो। कोई शब्द यदि आपको लगता है कि ये शब्द तो यार मुझे नया है और मुझे आता ही नहीं, हिंदी में ऐसे लिखा जाता है, तो उसके भी चार पांच बार आपको प्रैक्टिस कर देनी है ताकि आप हिंदी में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आए। ये होता है एक प्रैक्टिस करने का तरीका, एक ट्रांसलेशन करने का तरीका कि कैसे सही तरीके से ऐसे किया जाता है। पूरा मैंने आपको बता दिया बता दिया है। और ट्रांसलेशन का आपको पहले डिक्टेशन लिखनी है, उसको पढ़ना है, पढ़ते टाइम शब्दों पे हिंदी लिखनी है और उसके बाद में आपको मैच करना है हिंदी से, शॉर्ट हैंड मैटर से, उसमें जो Outlines हैं ये ज़रूर करना है। ऐसे नहीं कि पढ़ के आपने छोड़ दिया, ऐसा नहीं करना। बिल्कुल एनालाइज करने का कोई मतलब नहीं रह जाता, फिर मैटर आपका टाइप करने का, ट्रांसलेशन करने का कोई मतलब नहीं रह जाता जब आप उसके Outlines नहीं किए, उनमें से उसके हिंदी शब्द नहीं देखे आराम से। मानता हूँ थोड़ा सा ये आ, कि मेहनत वाला काम है, लेकिन दोस्तों ये आप जब डेली करने लग जाओगे ना तो आपकी हिंदी, आपकी शॉर्ट हैंड सब कुछ ठीक हो जाएगी। किसी को कुछ पूछने की आपको आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी यदि आप ये डेली करते हो तो। कितनी Outlines आएंगी यदि आप डेली ट्रांसलेशन में ऐसे Outlines निकालते हो, हिंदी के शब्द देखते हो तो। हिंदी के शब्द लिमिटेड है, मैं फिर बता रहा हूँ, वहाँ पे जो मेन डिक्टेशन होती है आपकी एग्जाम में तो सुने सुनाए शब्द आते हैं, ऐसे बाहर से बिल्कुल भी शब्द नहीं आ जाते हैं। तो ऐसे चिंता करने की कोई बात नहीं, आप डेली प्रैक्टिस करोगे वो काफ़ी है। जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे यदि आप प्रैक्टिस करते हैं ट्रांसलेशन की तो बहुत अच्छा है और आपकी शॉर्ट हैंड में बहुत जल्दी सुधार आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप करो और ये एक ट्रांसलेशन करने का सही तरीका है। आ, कोई भी शॉर्ट हैंड का कितना भी परफेक्ट लड़का हो, कितना भी एक्सपर्ट हो, सभी यही तरीका अपनाते हैं और यही बेस्ट तरीका है, ठीक है दोस्तों। तो ये आप कीजिए। और Outlines डिक्टेशन आपकी चल रही हैं, Outlines के लिए भी मैं एक सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ, तो आपको डेली Outlines भी मिलती रहेंगी। और ये करो आराम से, अच्छे से तैयारी करो, शुभकामनाएं आपके साथ है, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नई वीडियो में, thank you.